नमस्कार दोस्तों आप देख रहें ये बिटी नीज से दोस्तों क्या आप एक ऐसे जेल के बारे में जानते हैं जिस जेल के अंदर जहेके निर्दोस लोगों को रिसर्चर, वकील, एडवोकेट तमाम जहेके समाजिक करे करता अनेक निर्देवस लोगों को जेके जेल में बंद करके और उन्हें जेके ऐसे जेके इस्तिती में लाग दिया जाता है जैसे के इस्तिती का कल्पना ने किया जाता हूँ दोस्तों सिटिंग मुख्यमेंतरी से ले करके और तमाम जेके समाजिक करता और तमाम जेके ऐसे लोग हैं जिनको जेके जेल के अंदर जेके डाल करके और उनके पीछे जेके मिडिया एंकर को लगा करके और उन्हें जेके समाज के सामने एकदम से जेके उनको जेके दोसी करा भॉपारक allerणीरक सब्सक्राइब करने का प्राव्धान हां दोस्तों। उसके साथ-साथ, मैं बता देना चाहता हूं कि उसके साथ-साथ ऐसा जह की ये भी बिवस्ता जह की लगाया जाता है, जैसे लोग उनके साथ-साथ परिजम, दुनों लोग कहा जाता है कि न्याई पालिकाप्र आप भरोसा रखें, जैसे न्याई मिलेगा आपको बरिक कर दिया जाएगा, लेकिन आप जरा सोचिए कि 6 साल और 7 साल, 8 साल तक जो बेक्ति जेल के अंदर जेकि अपने जिन्दगी को यातनाव को जहला है, कुछ लोगों की जेल के अंद करना कितना जेके सहस्ता पुर जेकि लगता है, दोस्तों मैं बता दूं कि इस टाइम के दौर में ऐसा है जेकि कुछ प्रावधान जेकि की गई है, जिसके वज़ा से से लेकर कि समाजी करे करता, से लेकर कि तमाम जेकि एड़ पुकेट और तमाम जेकि समाजी करे करता, त सभी लोगों को एक बिसिस तोर से और अनेको धारा लगा करके उन्हें जेल के अंदर डालने का लगतार प्रवधान लगतार ब्योस्था बनाई रखी जाती है और जार है इस टैम दोस्तों मैं आप लोग से यह रिक्वेश्ट करता हूं कि आप लोग हमारे चैनल को बिजिट जिन्दगियों को ब्रबात किया गया है जिसका कल्पना करने मात्र से बहुत निंदनिय लगती है जिसमें मैं बता दूं कि तमाम निरदोस लोग आज भी जेल के अंदर चक्की पीश रहे हैं कुछ अपने जिन्दगी के भीक मांग रहे हैं और कुछ ऐसे लोग हैं जो एक अपने जिन्दगी सही तरीका से जी नहीं सकते हैं ऐसे जेल की कल्पना किसी अगर तना साही कर सकता है और जेकि इसके अलावा जेकि कोई ऐसा व्यक्ति नहीं कर सकता है जो समाज से तालूक रखता हो और समाज को धोखा न देता हो लेकिन दोस्तों जेकि ऐसे जेकि ब्यो आप लोग को मालूम होगा कि तमाम धर्म निर्पेक्ष और लोगों को ऐसे प्रताडित की जा रही है उसके बाद बावजूद भी अपनी कुष्ट को थप्थपानी की प्रयास की जा रही है तमाम ऐसे जिसको डिलेट कर दे जा रही है जिसको डिमोनिटाइज की जा रही है और उसके बावजूद भी अपनी आपको एक बहुत महत्तोपुर बिसे जिकी बात पताई जा रही है दोस्तों मैं क्यों इस बात को कहना चाहता हूँ क्योंकि जब भी कोई एपडेट सुप्रेम कोर्ट से ले करके या किसी अन्य एजनसी के द्वारा निकाली जा रही है उसको जेकी कुछ बिपक्ष के लोग जेकी बिरूद करें या ना करें लेकिन पक्ष के लोग जेकी ऐसे बिरूद करते हैं जैसे लगता है कि सबसे ज़्यादा उनको जेकी प्रिसानी और हिरानी के बात आ चुकी है सामने दोस्तों एक मैं और बात करना चाहता हूँ कि जब व्यक्ति संपूर तरीका से अपना जीवन और जिन्दगी यापन कर रहा है तो उसे प्रसान और हैरान करने की जरूरत क्यों पड़ती है किया एक छत्र और एक तरफा जेकर साथन करने की मूड से और एक जेकर बिसेश समुदाई को टारगेट करके और जेकर लोगों को हैरान और प्रिसान करने की बात कही जायỏi Review कि उस सरकार को अपने आप में स्वक्षता दिखाई दे तो क्या जेकि या सही है या गलत है आप हमीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों एक मैं और यह की बात बताना चाहता हूं कि जिस भी तरीका से राजनिती घलचल जहां भी जेकी लग रही है दोस्तों आज ब्यस्पी सुप्रेमो मायावति का पहला जेकी रैली नगीना में जेकी हुआ उसमें अकास अनंद ऐसे जहें कि टार्गेटिट जेकी बात कर रहे हैं जैसे लग रहा है कि बिजेपी एंड कंपणी के लोगों से मिलते जूलती उनके जेकी बाते जेकी लग रही है हमें इस बात से किसी प्रकार की दुख नहीं है या किसी बात का उनको अलोचना नहीं करना है क्योंकि अपनी डफली अपनी राग होती है लेकिन दोस्तों दुख तब होता है जब सभी लोग तरस्त होने के बावजूद एक छत्र एक साथ लड़ाई-लड़ने की बात देके नही उसी गोद में बैठने का प्रयास करते हैं, जिस गोद में सभी लोग समा कर और अपने आपको निगेटिव महसूस करते हैं। दोस्तों, जब जेल में डालने की बश्ता अभी से बिपक्ष हो या पक्ष हो, सभी लोगों के साथ ऐसा है बेवहर चलते रहा, तो लाश्ट में अंततु गत्वा क्या होगा, जब बिपक्ष समाप्थ हो जाएगा, उसकी बाद से अपने ब्यक्टि को जेल में डालने की बिश्णड कर रहे हैं, उनको भी अप ड़र लगने लगा है कि कभी भी पासा प्लट सकती है और कोई भी बिटि जैल जा सकता है, तो दोस्तों, मैं इस बात को अस्वस्त करना चाहता हूँ और मैं इस बात को कहना चाहता हूं कि आप जहां से भी जेके हैं आप विडियो देख रहे हैं तो हमें कमेंट करके और जेके सपोर्ट जरूर करें क्योंकि कुछ ऐसे बाते आप लोग के बीच में लाना हमारे लिए एक्तम लाजमी बनता है और उस बात को छुपाया नहीं ज में सामने कंदरी सरकार कि तरब्येश करने के बात सकत्ति है लेकिन वैं बात करना चाहता हूं कि जब उसको जायिके कर दें तो फिर ये नियाई-पालिका समॉक्षդ हो जाएगे तो कि इन ये बात कही जा रही है कि पास बात पर भर्य साहिए नियाई पालिका जेकि जब हाई जेक हो जाए नियाई पालिका पर भरुस्ता करते रहें और बार बार जेकि जेल अब्यक्ति जाता रहें और जेल में अपना जिंदगी स्माप्त करता रहें तो फिर जेकि किस नियाई पालिका की बात कही जाएगे और दोसरी बाध कि दोस्तों जब देश में तना साही की कोई सिमा और समय जेकी दोनों जेकी निर्धारित नहीं है और एक छत्र जेकी ऐसे जेकी बेउस्ता जेकी बिनाए जा रही है जैसे सम्मिधान की बदलने की बात गही जा रही है JP & Company के लोगों ने अस्वश्ट रूप से कहा है कि हमें 400 सीट जैसे मिलेगे सम्मिधान को बदल दिया जाएगा तो क्या आप सम्मिधान के विरोधी हैं या सम्मिधान के अगर हिताइसी हैं तो क्या ऐसा आप होना देना चाहते हैं अगर होना देना चाहते हैं तो यह विडियो आपके लिए उचित नहीं है और अगर नहीं होने देना चाहते हैं तो हमरे विडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों एक मैं और बात करना चाहता हूं कि किस हैसियत और किस गणित के तहत यह 400 की बाते कहीं जा रही है अच्छी बात है कि 400 नहें आप 500 की 500 पूरीजी तें लेकिन जूर पब्लिक की सर्थ है उस सर्थ पर खरे उतरने का प्रयास करना चाहिए दोस्तों मैं और बात करना चाहता हूं कि क्या मोधी जी को हरी जंडी दिखाने का बीड़ा थमा दिया गया है कि जहां भी कहीं भी हरी जंडी दिखाने की बाता है तो सिर्फ मोधी जी के अलावा दूसरा कुई ऐसा ब्यक्ति विजपी के अंदर या पकश किसी के अंदर जैके ऐसा ब्यक्ति नजर नहीं आता है जो दिखाएंगे सिर्फ जेकी मोदी जे ही जेकी हरी जहंडे दिखाएंगे क्यों दिखाएंगे मैं आपसे पूछेना चाहता हूँ विजेपी जो केंदर में सरकार में है उस ब्यक्ति के पास जेकी कोई ऐसा ब्योस्ता है कोई ऐसा नेता है या नहीं है देश नहीं जुकने दूँगा देश नहीं बीकने दूँगा तो फिर बिजय माल्या देश छोड़ कर जब चले गए तो फिर उनके रास्ते पर चलने के परियास क्यों किया जा रहा है दोस्तों मैं बता देना चाता हूँ जब बिजय पी एंड कमपनी के अंदर किसी भी प्रकार से नेता जब चुनाव लड़ने जा रहे हैं तो उनको जेकी बोलने के सुर्ज की कुछ अलग ही दिखाई दे रही है कोई कह रहा है सम्विधान बदल देंगे कोई कह रहा है कि प्रतम प्रधान मंत्रे सुवाच्चंद्र भोस हैं कोई जेकी ना रिश सकते की बात करते करते ऐसे जगहों पे चला जा रहा है जिस जगहों प्रचानी की उसे जरूरत भी नहीं है दोस्तों यह एक सटिक और बिसलेसर एक ऐसा बात मैं बता रहा हूं जिसमें सोचने और समझने की जरूज़त अति आउश्चक है दोस्तों मैं कह रहा हूं कि जब भी एलेक्षन का टाइम आता है तो लोगों को एक दिल्चस्पी बढ़ जाती है राजिनितिक में लेकिन उस दिल्चस्पी को कुछलने का परियास क्यों किया जा रहा है अगर कुछी व्यक्ति का ओट देने का अधिकार है तो वह व्यक्ति किसी को भी ओट दे सकता है अगर उसे रोकने का परियास किया जाए यह ओटर लिस्ट से नाम गयाब करा दे जाए ओटर लिस्ट में नाम पहले था ओट देता था और अभी के डेट में उसका नाम ओटर लिस्ट से हट जाए तो फिर कैसे ओट करेगा तो क्या इस तरीका से ओटर लिस्ट का जो मेटर ह यहुआ यह की सुप्रिम कोट में पहुंचना चाहिए यह नहीं पहुंचना चाहिए क्योंकि ऐसे तमाम जगों से पता चला है कि जो व्यक्ति दिया करता था अब यह वाप उट इश्बार जिक नहीं दे सकता है क्योंकि उसका उटर लिष्ट में नाम अभी तक है नहीं और उटर लिष्ट में नाम जुड़ने का समय समप्त हो चुकी है अधिक से अधिक बियलों के पास उटर लिष्ट का लिष्ट मिल चुका है और उसमें तमाम नाम देखने के बाद बहुत ऐसे उट बेक्ति हैं जिनका उट्टर लिष्ट से नाम गायब है तो ऐसा क्यों हो रहा है यह आप जरूर हमें बताईएगा और यह क्या यह राजनिती का एक अभिन अंगे इसे माना जा सकता है या नहीं माना जा सकता है दोस्तों एक मैं और यह की बाद पताना चाहता हूं कि नगीना सीट से जिस प्रकार से ब्यस्पी सुप्रेमों मायावती के भतीचे चुनाओं लड़ने के इक्षा जाहिर करते हो यह कि वहां से जो उन्होंने भासर दिया है उसमें अधिकान ऐसे बाते निकल करके सामने आई है कि ऐसा लगता है कि वह बिजैपी से अंदर ही अंदर क्या के कुछ साथ गाट ये कि दिखाई दे रही हैं फिर भी जे कि वहां से अपने अंदर एक बार जरूर जाग करके देखें कि क्या हम दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं तो क्या यह आरोप यह की सत्य है यह गलत है दोस्तों सुप्रिम कोट में जो भी फैसला निकल करके आती है उसे बताने पर प्रतिबंद लगा दे जाती है जो चुनाव अयूप के कि एसा जह कि बिद बनाए जाया है और बच्व के आजएक हैज ब्यडती आई जिसके आवा उटाने का प्रयास कर रहा है तो इसके पीछे दोड़ते जिकी थी भक्ते नजर आ रही है CD और ED और CBI के बारे में आप लोग जानते हैं और उस agency को निर्दोस सावित करने के बाद ऐसा मालूम चलता है वह एक ब्यक्ति बिसेस के साथ काम करने का उसका दिल्चस्पी जादे दिखाई दे रही है दोस्तों मैं कहना चाहता हूँ अगर किसी ब्यक्ति को जेल में आप डाल रहे हैं छे साल गुजर गया उसका सरीर डाउन हो गया उसका सेहत खराब हो गया यह वह जेल के अंदर उसके डेट हो गई तो फिर उसके परिवार वालू को किस प्रकार के संतावना दी जा रही है दोस्तों मैं बता दूं कि जब भी ऐसे इस्तितिक उत्पन हो रही है तो क्या इस पर अंकुष लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए अंततु कत्वा पता चलता है कि यह व्यक्ति जेकि जो आरूप लगाय गया था वह जेकि आरूप में जेकि इसकि खिलाफ जेकि कोई रियंदा चलता है जो नहीं होने चाहिए आप हमें जरूर बताएगा दोस्तों के जहाँ आप जहां भी कई से वीडियो देख रहे हैं इस बात को समझने का प्रयास किजेगा कि एलेक्टरोनिक मीडिया में खबर नहीं चलती है लोगों को देखने के लाए क्योंकि लोगों का भरोसा एलेक्टरोनिक मीडिया से जैसे उठा है अब सोसल मीडिया पर जब कि दोस्तों राजनितिक और राजनित दोनों में विशेष अंतर के दिखाई देने लगे है क्योंकि राजनितिक करने वाले और राजनितिक कराने वाले में दोनों में एक विशेष अंतर के दिखाई दे रही है जैसे कि मुझे कहना पड़ता है कि BJP के पास तमाम 500 से जादे सीटों पर सभी सीटों पर लगभग जैकि उमिद्वार के उपलब्ध है और 400 की बात जैकि कही जा रही है तो फिर जैकि ऐसे लोगों को टीकट देने की क्या जरूरत पड़ती है जिसको प्रथम प्रधान मंत्री का नाम नहीं मालूम है और जो जैकि अबत्र जैकि भासा की प्रियोग करता हो जैसे कि सम्मिधान बदलने की बात कह रहा हो वो बिक्ति तो उसके जैकि जुबान पर त यही सरोपरी यहीं कि हमें जिताएगा और यहीं कि निर्दोस ब्यक्ति है भष्टचारियों के खिलाफ नेरेंद्र मोदी साहब बिबल फूक चुके हैं यह अच्छी बात है कि भष्टचार देश में नहीं होना चाहिए लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ फिर भष्टचा बिल्कुल भष्टचार से मुक्त हो जाता है और वह एक सापसुतर छभी का इंसान और नेता बन जाता है ऐसा क्यों हो रहा है यह बात जानने के लिए आपको एक राजिनितिक विस्षशक के तरह किसी बिसलेसर को सुनना और जानना समझना जरूरी है दोस्तों मैं कभी भी इस बात को जेकी अस्वस्ट और जेकी कभी भी इस बात लेकर के मैं अक्सिग और जेकी अग्रिम एडवांस जेकी बाती जेकी नहीं करने का प्रियास करता हूं मुझे समझ में आता है कि अगर जैसे कि कहा जाता है कि कोई एक ब्यक्ति विसेश जैसे कि एक मुश्लिम संदाई को ले लिजिए कहा जाता है कि हर अतंक्वादी जीक मुश्लिम नहीं होता है लेकिन हर जैकि मुश्लिम अतंक्वादी नहीं होता है लेकिन हर अतंक्वादी ज इस बात को लेकर के सही तरीका से बिसेलेश्टर करना दोनों में बिसेस अंतर हैं. मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि वही हाल जी के बिजेपी के अंदर है कि जब सभी बिजेपी के लोग साप सुतरा हैं लेकिन जब कोई ACJ की एजनसिया या तमाम जी की उस पर अधिक से अधिक बिजेपी के लोग क्यों सामने आ जाते हैं अभी सुप्रिया के ममला से सामने आया था कि सुप्रिया ने लेकि नारी सकती के अपमान किया और इसकी बास से त्माम तरीका के एक्स ने उस पर लिग गई थी, यहां तक कि उस मेसिज को एक्स प्लेट फर्म से डिलीट भी करना पड़ा सुप्रिया को कंग्रेस के एक नेता है, दिवांगत नेता है, दमधार नेता है और वह लगतार ऐसे कंग्रा रनावत के बारे में बोली थी तो सभी बिजेपी के लोग और चाहे अन्य जे की लोग, सभी लोग जे के इलेक्रोनिक मिडिया पर इस बात को देखे होंगे और जानते होंगे कि ऐसे बाते जे की आई थी सामने कि सुप्रिया को मेसेज को डिलीट करना पड़ा, लेकिन मैं उसी कंग्रा रनावत की बात करत अखितलाम एं झालते हैं कि उसक्ति के बारे में बोलना और बैक्ति को जेकि गलत कहना गलत होगा, दोस्तों जिस प्रकार से, सन्जे सिंग को, कोड ने जवानत करकर बाहर किया है, अब लालू प्रषाद को अंदर करने के बारी आ गया है। तो क्या जेकि लालू करके क्या साबित करना चाहते हैं भरती चंता पार्टी आप हमें जरूर कमेंट करके बताईएगा और यह भी जरूर बताईएगा कि जब चुनाओं में एक सक्रिय नेता इस टाइम बेल पर बाहर है और राजनेतिक में लगतार अपनी फैट मजबुत हो रही है तो फिर आप क इसे जेके जेल के अंदर डाल ड्लॉ सकता आ यह चुनाओं के बाद भी सकता था यह चुनाओं के दौरां जब अकी इतना शक्रिया है तो फिर किस बाद डर लग रहा है आप हमें जरूर बताईएगा और क्या है के अपको लगता है कि भरती जनता पार्टी जेकी चुनाव जेकी हार जाएगे इस डर के वोजह से तमाम हत्यकंडे को अपनाने का प्रयाश जेकी कर रही है तो आप हमें जरूर बताएगा आप कहां से हैं वीडियो देख रहे हैं कहां से आप लाइक कमेंट सेर जरूर कीजिएगा धन्यवाद